ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, साल की सबसे बड़ी एकादशी पुत्रदा पवित्रा एकादशी, इसे पुत्रदा भी कहते हैं, पवित्रा एकादशी भी कहते हैं। साल की यह सबसे बड़ी एकादशी है क्योंकि श्रावण मास की यह एकादशी है और यह एकादशी सिर्फ पुत्र प्राप्ति के लिए है स्पेशल। इस एकादशी का व्रत करने से पुत्र प्राप्ति का सुख मिल जाता है। जिसकी कुंडली में पुत्र का योग नहीं है या जिनको संतान सुख नहीं मिला है, उनको इस एकादशी का व्रत जरूर करना चाहिए। आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी, भगवान का आशीर्वाद आपको अवश्य मिलेगा। दोस्तों, शास्त्रों में कहा गया है कि एकादशी के व्रत से बड़ा कोई व्रत नहीं है। उसमें भी अगर आपके मन में पुत्र की कामना है तो आपको अवश्य ही इस एकादशी के दिन भगवान का पूजन करना चाहिए। एकादशी वाले दिन सुबह उठते ही सर्वप्रथम भगवान को नमस्कार करें, उसके बाद में भगवान को सामने विराजमान करें, एक चौकी पर भगवान को विराजमान करें, लड्डू गोपाल को, भगवान विष्णु को विराजमान करें, उनके सामने हाथ में जल लेकर के संकल्प करें कि प्रभु मैं पुत्र प्राप्ति के लिए, santan prapti के लिए इस व्रत को कर रहा हूँ, आप मेरी मनोकामना पूरी करें। ऐसा करने के बाद में फिर आपको संतान गोपाल मंत्र का जाप करना चाहिए। उसी समय आपको भगवान के सामने कुछ चीजें चढ़ा देनी चाहिए और जब आपका जाप पूरा हो जाए तो आप उन चीजों को खा लें। आठ राशियों का योग इस दिन बहुत ही अच्छा है, बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। यह राशि विशेष रूप से लाभप्रद है और कई प्रकार के कार्य इनके बनने शुरू हो जाएंगे। पुत्र प्राप्ति का इनको वरदान मिलेगा। वैसे सभी राशि वालों को मिलेगा, लेकिन दिन के हिसाब से ये राशियां विशेष ही शुभ हैं। इस दिन चावल हल्दी का प्रयोग आपको नहीं करना है, चाहे व्रत रखा हो या ना रखा हो। हल्दी का प्रयोग आप स्वास्थ्य चिन्ह बनाने के लिए कर सकते हैं, लेकिन खाने में हल्दी का प्रयोग नहीं करना है। मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, कुंभ राशि, मीन राशि, ये कुछ राशियां ऐसी हैं जिनका योग बहुत ही ज़्यादा है। बाकी राशियां और भी हैं, उस दिन भाग्यशाली योग अच्छा है, लेकिन कुछ राशियां ऐसी हैं जिनको विशेष रूप से ध्यान भी रखना होगा। वीडियो मैंने डाल दिया है पहले, वह जाकर के चैनल पर देखें, क्योंकि शुक्र नीच राशि में चल रहे हैं तो विशेष सावधानी आपको रखनी है। बहुत ही अच्छा योग है। तो आप क्या करना है कि भगवान के सामने आपको मक्खन, मिश्री और केले का प्रसाद, कदली फल जिसे हम बोलते हैं, केले का प्रसाद भगवान के सामने आपको रख देना है। साथ ही आपको तुलसी के पत्ते भी भगवान के सामने रखने हैं।
और एक दीपक एक दीपक आपको भगवान विष्णु के सामने जला देना है, उसके अंदर आप दो लौंग डाल देंगे। और एक दीपक आपको भगवान शिव के सामने जलाना है, उसमें भी दो लौंग डाल देंगे। विशेष महत्व है, किस्मत बदल जाएगी। तो उसके बाद आप देव की सुत गोविंदम वासुदेवम जगतपते देहि में तनम कृष्णम त्वामम शरणगत है संतान गोपाल मंत्र का जाप करेंगे, आपको लाभ मिलेगा, आपकी मनोकामना पूरी होगी। पूरे विश्वास के साथ में आप ये उपाय करें। तो मुझे उम्मीद है जानकारी आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को शेयर करें। जो भी चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बगल में बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं।